सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को बीच में छोड़कर ना जाए, क्योंकि हमारे चैनल को भाई नुकसान होता है। आप वीडियो पूरा लास्ट तक देखिए, क्योंकि मैं लास्ट में भी लास्ट तक आपको अच्छा मैसेज दिया हूँ, भोपाल इज्तिमा के बारे में अच्छी बातें बताया हूँ, सच्ची बातें बताया हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिए।
पचपच करता फोटो।
भोपाल इस्तेमा का आज का आखिरी दिन था और भोपाल इस्तेमा पूरी तरीके से कामयाब रहा। इसमें 3500 से ज़्यादा पुलिसों ने अपनी ड्यूटी निभाई और बखूबी बहुत ही अच्छे अंदाज में सभी साथियों के साथ मिलकर और सभी के साथ मिलकर पुलिस वालों ने बहुत ही अच्छा काम किया। और पुलिस वाले ये देखकर हैरान भी थे कि इतने बड़े प्रोग्राम में कुछ परेशानी नहीं हो रही है, क्योंकि साथी, बहुत से साथी एक दूसरे का हाथ बटा रहे हैं। कुछ काम की कमी होती थी, वहाँ पर 10 लोग या 20 लोग लगते थे तो वहाँ पर 100-100 लोग जाकर हाथ बटा रहे थे और पुलिस वालों को टाइम पर चाय नाश्ता पानी भी दे रहे थे। पुलिस वाले ये देखकर बहुत खुश थे। 3500 पुलिस वाले होने के बावजूद भी कुछ साथी, बहुत से साथी पुलिस वालों का भी हाथ बटा रहे थे, यानी कि पुलिस वालों के साथ वो भी ड्यूटी कर रहे थे और ट्रैफिक को जाम होने से रोक रहे थे। सभी साथी अच्छे से काम कर रहे थे, क्योंकि रास्ते पर बहुत सी भीड़ होने के बावजूद भी डिसिप्लिन के साथ सभी काम को अंजाम दे रहे थे और बहुत ही शांतिपूर्वक भोपाल इज्तिमा रहा। इसी बीच पुलिस वालों ने हैरानी से देखकर और खुशी से इजहार भी किया, क्योंकि भोपाल इज्तिमा में पुलिस वालों को टाइम पर चाय नाश्ता पानी भी अपने साथी दे रहे थे। भोपाल पुलिस के दौरान ये काम बहुत ही अच्छे से हुआ, क्योंकि इज्तिमा बहुत ही शांतिपूर्वक मनाया जाता है और यहाँ पर दीन की बात होती है, इस्लाम की बात होती है और भोपाल इज्तिमा बहुत ही अच्छी तरीके से कामयाब रहा। अगर आपको भोपाल इज्तिमा का ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और आपसे मेहरबानी करते हैं पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। और थोड़ा स्पीच मैं इस भोपाल इज्तिमा के बारे में दिया हूँ।
अगर आपको ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। भोपाल इस्तेमा का ये आखिरी दिन को बहुत ही पब्लिक जो रोड से जा रही थी, रोड से जाते हुए भी डिसिप्लिन के साथ चल रहे थे और चलते चलते बहुत से साथी थोड़ी देर पे आगे बढ़ते तो कुछ खाने को पानी, खाना, पानी सब मिलता। इसी बीच भोपाल इस्तेमा पूरी तरीके से कामयाब रहा। भोपाल इस्तेमा के बाद अगर आप भोपाल इस्तेमा में गए थे और इस वीडियो को आप देख रहे हैं इस्तेमा के बाद, तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए इस्तेमा में आपका दिन कैसा रहा और वहाँ पर आपको क्या महसूस हुआ। भोपाल इस्तेमा में जाने के वजह से आपको क्या तालीम हासिल हुई। भोपाल इस्तेमा कामयाब होने के बाद आपको कैसा महसूस हुआ और कमेंट बॉक्स में आमीन लिखे।